इमोशंस का रोल कहां पर आता है? रिलेशनशिप में आ जाता है।
क्या वहाँ भी सारे डिसीजंस Logical होने चाहिए?
वहां पे इनिशियली जब आप एक रिलेशनशिप में जाते हो तब Logical होना चाहिए, तब इमोशनल नहीं होना चाहिए।
नहीं होना चाहिए, राइट।
बट एक बार आप किसी के साथ एक कमिटेड रिलेशनशिप में चले जाते हो तब वहां पर इमोशंस का बहुत बड़ा रोल है।
It's
emotions मतलब क्या? You need to feel what they are feeling. वो अगर दुखी है तो आप भी फील कर रहे हो, आप दुखी नहीं हो रहे हो but you can feel it. वो खुश है तो आप भी खुश हो, you can feel it. लोग इस डिटैचमेंट वर्ड, ये जो होता है ना, जो स्पिरिचुअलिटी में बहुत लोग यूज करते हैं, इसका मतलब ही नहीं समझ पाए हैं। डिटैचमेंट का मतलब क्या समझते हैं कि डिटैच हो जाओ और हमारे अंदर कोई इमोशंस ना हो, कोई फीलिंग्स ना हो।
पहाड़ पे जाकर
अरे भाई, आप एक सोशियोपैथ बन जाओगे, आप फील ही नहीं कर पाओगे सामने वाला क्या फील कर रहा है। कुछ भी करने लग जाओगे, कुछ भी सोच करके, based upon your own belief system, और सामने वाला चाहे सफ़र कर रहा है, आप फील ही नहीं कर पाओगे।
yes, own belief,
तो मैं कहूँगा फीलिंग्स और इमोशंस बहुत ज़रूरी है, but it must be backed by logic. तो दोनों की अपनी अपनी जगह है, आइदर और नहीं बोल सकते,
एक बैलेंस दोनों में होना चाहिए।
दोनों की अपनी अपनी जगह है, सही जगह पे दोनों को रख दो तो लाइफ बढ़िया चलती है।
हम्म।
I hope आपके जितने भी क्वेश्चंस थे उसके।